नमस्कार दोस्तों, मैं pushpendra singh. आज की वीडियो में करेंगे bitcoin का एनालिसिस। तो यहाँ पर जल्दी से एक disclaimer, crypto currency subject to market risk, इसके अंदर प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, हमेशा खुद की रिसर्च जरूर करें। सीधे चलते हैं ब्राउजर के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पर खुला हुआ है टेरा यूएसडी। तो बेसिकली क्या है कि जो ये एक तरीके से डिसेंट्रलाइज यूएसटी है, जो डिसेंट्रलाइज यहाँ पर स्टेबल कॉइन है, इस कॉइन के अंदर हमें यहाँ पर एक अच्छा खासा डंप देखने को मिला। 35% तक ये कॉइन डंप हो गया यहाँ पर। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इसका कॉइन का प्राइस यहाँ पर लगभग 0.65 सेंट के आसपास तक यहाँ पर पहुँच गया, जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ा डंप था, क्योंकि स्टेबल कॉइन के अंदर कभी भी इस तरह के डंप देखने को नहीं मिलते। हालांकि यहाँ पर क्या है कि जो इनकी एल्गोरिथम थी, जो इनकी एल्गो थी, उसके अंदर क्या है कि काफ़ी सारे लूप होल्स थे और फाइनली यहाँ पर आप कह सकते हो वो एल्गोरिथम फेल हो गई, और जिसकी वजह से क्या है कि यहाँ पर मार्केट के, के अंदर एक और बड़ा यहाँ पर सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। सबने देखा कि यार लूना इतनी बुरी तरीके से डंप हो रहा है, यूएसटी डंप हो रहा है, तो ऐसे में क्या किया जाए। तो कई सारे यूजर्स ने यहाँ पर, कई सारे यहाँ पर ऐसे जो यहाँ पर क्या है कि सेफ साइड खेलना चाहते हैं, उन्होंने यहाँ पर ऑल्ट कॉइन बाय करने की जगह उन्होंने स्टेबल कॉइन ही बाय किया, क्योंकि उनको पता है कि भाई ये एक ना एक दिन, क्योंकि जो इन, इन एज पर इनकी जो एल्गोरिथम है उसके अकॉर्डिंग ये वन डॉलर के आसपास तो पहुँचेगा ही, जीरो पॉइंट नाइन फाइव के आसपास तो पहुँच ही जाएगा। तो काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट इसके अंदर लोगों ने किया। और साथ ही साथ जिनके पास में यूएसटी था, अब वो उसको सेल नहीं कर सकते, क्योंकि सेल करेंगे तो यहाँ पर लॉस के अंदर सेल होगा। तो इन्होंने उन्होंने इससे कुछ और भी नहीं बाई कर पाए। तो कहीं ना कहीं यहाँ से जिनके पास में यूएसटी कॉइन था, यानी कि जो यूएसटी स्टेबल कॉइन था, उन्होंने एक अच्छी खासी राइड मिस कर दी और कहीं ना कहीं उनका यहाँ पर लॉस ही हुआ है। तो bitcoin का क्या पॉसिबल हो सकता है नेक्स्ट मूव, उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो अभी जब मैं आप सभी के साथ में ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, bitcoin का प्राइस चल रहा है thirty one thousand four hundred thirteen dollar के आसपास। और लास्ट वीडियो के अंदर काफ़ी डिटेल के अंदर इस चैनल की बात करी थी कि जैसे ही यहाँ पर चैनल ब्रेक होता है हमें एक बड़ा डंप देखने को मिलेगा इस मार्केट के अंदर। सेवन्थ मई की वीडियो आपने देखी होगी, बहुत डिटेल।
जो अभी का मार्केट है, ये मार्केट का जो ट्रेंड है ये कंटिन्यू यहाँ पर बेरिश मोड के अंदर चल रहा है। हालांकि छोटी छोटी स्पाइक जरूर आ रही है। हो सकता
तो यहाँ पर जो मैंने आप सभी को बताया था कि ये बेयरिश मार्केट है, बेयरिश मार्केट के अंदर ये नॉर्मल होता है कि कोई कॉइन 50%, कोई कॉइन 30%, कोई कॉइन 80%, तो इस तरह के हमें डंप देखने को मिलते हैं। और यही हुआ यहाँ पर लास्ट टाइम, जहाँ पर ये जो मेजर सपोर्ट थी bitcoin की वो यहाँ पर ब्रेक हो गई।
यहाँ पर ब्रेक हो जाता है तो हम यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट एटलीस्ट यहाँ पर 32 वाला एरिया यहाँ पर पकड़ सकते हैं, क्योंकि ये वो एरिया है जहाँ पर क्या कि bitcoin ने पहले भी यहाँ पर
तो यहाँ पर जो 32 वाला एरिया था, लगभग क्या है कि वहाँ भी bitcoin सस्टेन नहीं कर पाया और यहाँ पर bitcoin पहुँच गया लगभग यहाँ पर twenty nine thousand eight hundred seven hundred के आसपास। कई सारे एक्सचेंज के ऊपर हंड्रेड टू हंड्रेड डॉलर का डिफरेंस रहता है, लेकिन अब नेक्स्ट पॉसिबल कहाँ हो सकता है, कहाँ से बॉटम ले सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। वो पास्ट है, पास्ट को भूल जाइए, अभी प्रेजेंट की बात करते हैं, फ्यूचर की बात करते हैं। तो यहाँ पर thirty one thousand four hundred dollar के आसपास bitcoin का प्राइस, करंट प्राइस चल रहा है। चैनल जो मैंने आप सभी के साथ में शेयर किया था वो फाइनली यहाँ पर पहले से ही ब्रेक हो चुका है और अब यहाँ पर bitcoin का प्राइस ने यहाँ पर एक रिकवरी ली है two twenty nine thousand seven hundred fifty के आसपास से।
लेकिन क्या ये बॉटम है? तो यहाँ पर अभी जो मेरा मानना है, मुझे लगता है कि अभी यहाँ पर हम इसको बॉटम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम यहाँ पर ओवरऑल अगर वीकली चार्ट के अंदर जाएंगे तो पहले क्या पॉसिबिलिटी हुई हैं, तो थोड़ा सा क्या है कि उसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो इसी तरीके का शार्प डंप पहले भी आया था। bitcoin का प्राइस चल रहा था फिफ्टी नाइन थाउजेंड डॉलर और स्लो स्लो करके जो डंप था, इस डंप के अंदर आप यहाँ पे देखेंगे bitcoin का प्राइस लगभग यहाँ पे हिट किया थर्टी थाउजेंड के आसपास। Then यहाँ से एक स्पाइक ली और ये पॉजिटिव स्पाइक थी, सबको लगा अगेन अगेन पंप आ गया, पंप आ गया, और सबने यहाँ पर क्या कि लॉन्ग पोजीशन वगैरह ओपन करी और कई ने इन्वेस्टमेंट किए। और उसके बाद में अल्टीमेटली हुआ क्या, जो पह यहाँ जहाँ से पंप हुआ था उससे भी नीचे यहाँ पर प्राइस आ गया, यानी कि जो प्राइस था लगभग twenty eight thousand eight hundred fifty two के आसपास यहाँ पर प्राइस पहुँच गया। और ये बा, बात मैं कब की कर रहा हूँ, ट्वेंटी फर्स्ट जून की बात कर रहा हूँ मैं, और ये वही एरिया था। और जहाँ यहाँ पर क्या है कि ट्वेंटी जुलाई के आसपास, और ये डेट मुझे याद है क्योंकि इसलिए याद है क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को मेरा बर्थडे था और एक अच्छी खासी ग्रीनरी मुझे देखने को मिल रही थी। तो यहाँ पर ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई के आसपास यहाँ पर एक बड़ा पंप देखने को मिला। और यही जो पैनल है यहाँ पर अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर यहाँ से एक बड़ी रैली दिखाई दी। इससे पहले भी यहाँ पर सेम चीज़ हुई थी, अच्छी रैली, बड़ी रैली यहीं से ट्वेंटी एट वाले एरिया से हमें दिखाई दी थी। सेम यहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एटलीस्ट अभी के लिए हम एक बॉटम यहाँ पर जो एक बड़ी सपोर्ट है इसको ट्वेंटी एट वाले एरिया को हम यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि bitcoin यहाँ पर जो ट्वेंटी एट वाला जोन है, ट्वेंटी नाइन वाला जोन है, जो ये पर्टिकुलर सपोर्ट एरिया है, यहाँ से हमें एटलीस्ट एक बाउंस बैक मिलेगा। और अगर bitcoin ने ये एरिया भी ब्रेक कर दिया तो हम यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फाइव वाले एरिया में जा सकते हैं, लेकिन अभी हम यहाँ पर एटलीस्ट सपोर्ट जोन इसको ट्वेंटी एट वाले एरिया को कंसीडर करके चल सकते हैं, क्योंकि आने वाले वीकेंड के अंदर जैसे यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर भी ये जो बेरिश ट्रेंड था वो काफ़ी टाइम तक रहा था। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर अभी से आज से ही बुलिश मार्केट स्टेप अप हो जाएगी, क्योंकि जो ऑल्ट कॉइन है, कोई ऑल्ट कॉइन एट्टी परसेंट क्रैश हुआ है, कोई सेवेंटी परसेंट क्रैश हुआ है। आप देखिए डॉट जैसा फंडामेंटल कॉइन इलेवन डॉलर के आसपास चल रहा है, सोल टू हंड्रेड फोर्टी के आसपास तक गया था, सिक्सटी एट डॉलर के आसपास चल रहा है, बी एन बी थ्री ट्वेंटी के आसपास, रिपल हाफ डॉलर का चल रहा है, लूना ट्वेंटी एट डॉलर का। आप सोचिए ये वही लूना है जो अभी अब से कुछ दिन पहले वन हंड्रेड ट्वेंटी डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा था। तो लूना के साथ में तो अलग ही कुछ हो गया, लूना का भी छोड़ देते हैं। डॉज कॉइन जीरो पॉइंट वन वन, तो ऑल ओवर यहाँ पर क्या है कि मार्केट के अंदर डंप है। एटलीस्ट क्या है कि हमें यहाँ पर एक सही ट्रेंड के अंदर, सही ट्रेंड का हमें थोड़ा सा वेट करना चाहिए और जल्दबाजी के अंदर यहाँ पर बहुत बड़ी एंट्री नहीं लेनी चाहिए। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि थर्टी टू तक की एक स्पाइक ली, काफ़ी लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट किया हुआ है, जिन्होंने शॉर्ट किया हुआ है थर्टी से ऑब्वियसली उनका एस एल हिट हो गया वो ऊपर से किया हुआ है, तो भी यहाँ पर क्या है कि जो ये मार्केट है अभी ये लॉन्ग वालों को भी लिक्विडेट कर रही है और शॉर्ट वालों को भी लिक्विडेट कर रही है। तो थोड़ा सा क्या है कि यहाँ पर सेफ साइड यहाँ पर प्ले आउट करना है और अभी जल्दबाजी के चक्कर में नहीं पड़ना है। मैंने आप सभी के लिए टेलीग्राम के ऊपर ऑलरेडी यहाँ पर ऐसे कॉइन शेयर कर दिए हैं जो फंडामेंटल हैं और वो कॉइन क्या है कि मार्केट के अंदर रिकवर होंगे ही होंगे। अगर मार्केट यहाँ पर बेरिश भी मोड के अंदर भी रहेगी तो भी वो कॉइन कहीं ना कहीं रिकवरी शो करेंगे और बहुत फास्ट वो रिकवर हो सकते हैं। तो उनको क्या है कि आप टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और साथ के साथ वहाँ से वो लिस्ट पूरी पूरी आप ले सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर भाई, और लाइक जरूर कर देना, चाहे मार्केट की कंडीशन कैसी हो। मॉर्निंग में भी आपको अपडेट मिली थी, नाइट में भी आपको एमरजेंसी अपडेट आपने देखी होगी। एमरजेंसी अपडेट ने उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी सारी हेल्प करी होगी। तो जो इस तरह की वीडियोज़ होती हैं, जो इस तरह की यहाँ पर इमीडिएट वीडियो होती हैं, वो काफ़ी हेल्प करती हैं। आप यहाँ पर देखेंगे ट्वेंटी टू आवर्स पहले यहाँ पर बता ही दिया था भैया emergency update bitcoin big dump. तो ये जो अपडेट है, ऐसे में क्या है कि काफ़ी लोग इनसे अपडेट्स की वजह से निकल जाते हैं, एग्जिट कर लेते हैं मार्केट के अंदर। क्यों मार्केट डंप होगी, पूरा पूरा फंडामेंटल एनालिसिस इस वीडियो के अंदर शेयर किया है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में।